Employability skill की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज का टॉपिक है कम्युनिकेशन स्किल। ये कम्युनिकेशन स्किल का पार्ट टू वीडियो है। पार्ट वन वीडियो यूट्यूब पे अपलोड कर दिया गया है। जिन ट्रेनीज ने पार्ट वन वीडियो नहीं देखा है, वो डिस्क्रिप्शन की लिंक में जाकर पार्ट वन वीडियो को देख सकते हैं। तो आज हम जानेंगे प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन, संचार की प्रक्रिया के बारे में जानेंगे। तो संचार एक आवश्यक मानवीय प्रक्रिया है जिसकी सहायता से मनुष्य अपने भावों को, अपने विचारों को, प्रेरणा आदि को एक दूसरे को संप्रेषित करता है, आदान प्रदान करता है। संचार प्रक्रिया में बहुत से माध्यम कार्य करते हैं, जैसे सूचना का स्रोत, सूचना को प्राप्त करने वाला रिसीवर, सूचना का माध्यम, किस चैनल से आप सूचना दे रहे हैं वो सूचना का माध्यम, टेलीफोन के द्वारा सूचना दे रहे हैं, मेल के द्वारा सूचना दे रहे हैं, चिट्ठी के द्वारा सूचना दे रहे हैं या फैक्स के द्वारा सूचना दे रहे हैं, तो सूचना का माध्यम। यह उचित रूप से तभी पूरी होती है, एक संचार की प्रक्रिया तभी पूरी मानी जाती है जब भेजने वाला अपना संदेश भेजता है तथा प्राप्त करने वाला उस संदेश का उत्तर देता है, यानी कि टू वे कम्युनिकेशन होता है। अगर मैंने आपको कोई मैसेज किया, आप रिसीवर हैं, अगर आप उस मैसेज का फीडबैक नहीं देते हैं तो वो संचार की प्रक्रिया पूरी नहीं हुई। संचार के तत्व को जानते हैं, एलिमेंट्स ऑफ कम्युनिकेशन। संचार के सात तत्व होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं ये एलिमेंट्स ऑफ कम्युनिकेशन। तो सबसे पहले जानते हैं प्रेषक। प्रेषक कहलाता है सेंडर। जो सेंडर होता है, जो मैसेज को भेजता है, जो मैसेज को भेजता है उसको बोलते हैं हम प्रेषक, इंग्लिश में बोलेंगे सेंडर। तो सबसे पहले सेंडर, उसके बाद मैसेज। अब वो कौन सा मैसेज भेज रहा है, तो एक मैसेज होना चाहिए, जो भी आपको वो मैसेज करेगा तो वो मैसेज। नंबर तीसरा तत्व है देखो एनकोडिंग। एनकोडिंग का मतलब है जो आपको मैसेज दिया गया तो वो उस मैसेज को किस सांकेतिक भाषा में लिख रहा है, उसकी कोई अपनी लैंग्वेज है, उस लैंग्वेज पे को वो वो मैसेज को बनाता है। चौथा है संचार का माध्यम, कम्युनिकेशन का चैनल क्या है, माध्यम कौन सा वो चूज कर रहा है, क्या वो चिट्ठी चिट्ठी वाला माध्यम यूज कर रहा है, व्हाट्सएप को यूज कर रहा है, या ईमेल यूज कर रहा है, या टेलीफोन के द्वारा आपको मैसेज कर रहा है, तो वो मैसेज का माध्यम क्या है, संचार का माध्यम क्या है।
पांचवा है रिसीवर, यानी कि प्राप्तकर्ता। अब उस माध्यम के द्वारा रिसीवर को मैसेज रिसीव हो गया तो नंबर पांचवा आ गया रिसीवर, जिसको मैसेज प्राप्त होता है वो रिसीवर कहलाता है। इसके बाद छठे में है डिकोडिंग। जब रिसीवर को मैसेज रिसीव हो जाएगा तो रिसीवर जो है उस मैसेज को डिकोड करता है। अगर वो किसी सांकेतिक भाषा में लिखा हुआ है, किसी गोपनीय भाषा में लिखा हुआ है, तो वो उस मैसेज को समझता है, उसको डिकोड करता है। आपके भेजे हुए मैसेज को वो जब समझ जाता है तो नंबर सात में फिर वो फीडबैक देता है, आपको उस मैसेज का उत्तर देता है। यानी कि जो प्रेषक है, प्रेषक को जो रिसीवर करता है वो जब फीड देता है तभी संचार की प्रक्रिया पूरी मानी जाती है। तो ये संचार के सात तत्व थे जो कि क्रम क्रम से होते हैं। इस पे स्पेस कम होने की वजह से ये तीन मैंने नीचे कर दिए हैं। जैसे संचार माध्यम के बाद सीधे प्राप्तकर्ता आ जाता है इसके आगे, उसके बाद डिकोडिंग, फिर फीडबैक। तो ये संचार के तत्व थे। अब संचार का महत्व क्या है, क्या इंपोर्टेंस है कम्युनिकेशन की? तो संचार प्रक्रिया द्वारा व्यक्ति अपनी भावनाओं को, अपने जो उसके विचार हैं, इन विषय में जानने तथा दूसरों के विचारों को, भावनाओं को पता लगाने का प्रयास करता है। साथ ही व्यक्ति अपने वातावरण को संगठित करने, विभिन्न प्रकार की सूचनाओं को प्राप्त करने तथा वातावरण के साथ सामंजस्य स्थापित करने का प्रयास करता है। स्वयं के विषयों में दूसरों की प्रति प्रतिक्रियाओं को जानकर व्यक्ति दूसरे के साथ संचार स्थापित करके समाज में अपनी एक पहचान बनाने का प्रयास करता है। तो ये संचार का महत्व है। दूसरा क्या है कि संचार द्वारा दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच सूचनाओं की भागीदारी होती है। जब दो आदमी होंगे तभी कम्युनिकेशन होगा, तो उससे क्या होगा, सूचनाओं की भागीदारी होगी, जिससे उनके मन में एक दूसरे के प्रति जो है कल्याण की भावना सुनिश्चित होगी, उन दोनों के बीच में एक प्रेम की भावना उत्पन्न होगी और इससे सामाजिक जो है एकता जो है का मार्ग प्रशस्त होता है। जो समाज में यूनिटी है उसका भी मार्ग प्रशस्त होता है। तो संचार का ये महत्व है, ये कम्युनिकेशन की इंपोर्टेंस है। अब संचार में कुछ बाधाएँ भी आती हैं, कुछ बैरियर्स हैं, एक कम्युनिकेशन के कुछ बैरियर्स हैं जिससे हमारा जो संचार है वो उतना स्मूथ नहीं चल पाता। तो वो कौन-कौन सी बाधाएँ हैं उनको जानेंगे। सबसे पहली बाधा है हमारी भाषा की, लैंग्वेज की। जो लैंग्वेज हम चूज कर रहे हैं, जो वर्ड्स हम चूज कर रहे हैं, सबसे पहली बात जो बाधा है वो भाषा आती है। भाषा कई बार संप्रेषण में एक बहुत बड़ी बाधा बन जाती है। जैसे सपोज करो किसी कंपनी का मैनेजर है, वो कोई दूसरी भाषा जानता है जिसे कर्मचारी नहीं समझते, तो संदेश के संप्रेषण में समस्या उत्पन्न हो जाएगी। जो संदेश का संप्रेषण है उसमें समस्या उत्पन्न हो जाएगी, आदान प्रदान करने में संचार में समस्या उत्पन्न हो जाएगी।
दूसरी बाधा कौन सी आती है संचार में? संदेश वाहक के कारण आ जाती है। कभी कभी संदेश वाहक स्वयं भी संप्रेषण में समस्या उत्पन्न कर देता है। जैसे यदि उसे किसी विषय में कम ज्ञान है तो वह ठीक प्रकार से उसे समझा नहीं पाएगा, और अगर बहुत ज़्यादा ज्ञान है तो उसे इतना व्यक्त कर देगा कि श्रोता जो है वो फिर असमंजस्य में पड़ जाता है। तो संदेश वाहक के कारण भी कभी-कभी क्या कहते हैं, कम्युनिकेशन में बैरियर आ जाता है। तीसरा जो बाधा है वो है संदेश स्थानांतरण के कारण। जब मैसेज ट्रांसफ़र होता है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति पे, दूसरे व्यक्ति से तीसरे व्यक्ति पे, तो जो चैनल के माध्यम से ट्रांसफ़र होता है तो अनेक चैनलों से होके गुजरता है, जिससे जो संदेश प्राप्त कर, प्राप्तकर्ता को जो संदेश प्राप्त होता है उसका स्वरूप वास्तविक स्वरूप से भिन्न हो जाता है। बात कुछ और कही होती है, बात हर व्यक्ति से गुजरते गुजरते बात में मिर्च मसाला लगते हुए बात कुछ भिन्न हो जाती है। तो ये फिर है चौथा शोर के कारण। चौथा जो बैरियर है कि वो शोर के कारण है। कई बार अब क्या कहते हैं, बात की जा रही है, एक गोष्ठी में बात की जा रही है, तो जो श्रोता है किसी शोर के कारण उस तक वो आवाज़ सही से नहीं पहुँच पा रही है, तो जिससे संप्रेषण में समस्या आती है। यह शोर बाहर का भी हो सकता है या किसी के बीच में किसी की क्रिया, जैसे मोबाइल के बजने से, क्लास में टीचर पढ़ा रहा है और या नज़दीक में कहीं शादी बारात चल रही है तो डीजे की आवाज़ आ गई, किसी ने छींक दिया, पन्ने पलटने से, ये किसी से कई कारणों से हो सकता है। तो शोर के कारण भी हमारे कम्युनिकेशन में जो है बाधा उत्पन्न होती है। नेक्स्ट है एक से अधिक संदेशों के कारण। यदि संदेश प्राप्त करता एक ही समय पे एक से अधिक संदेश प्राप्त करता है तो वो थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है, वो उनमें से किसी एक पर भी ध्यान नहीं दे पाएगा। कई मैसेज एक साथ पहुँच गए उसको, ये भी करना है, ये भी करना है और ये भी करना है, तो वो ध्यान नहीं दे पाता है। तो ये बैरियर्स थे आपके कम्युनिकेशंस के। अब क्या कहते हैं, अगला है कि गलत माध्यम जो आपने चैनल यूज किया संचार का, जो आपने माध्यम यूज किया वो जो है गलत माध्यम यूज कर लिया। क्या कहते हैं, आपको कोई संदेश जल्दी ही किसी व्यक्ति को भेजना है और आपने फैक्स ईमेल के अतिरिक्त क्या किया, किसी को पोस्ट के द्वारा भेज दिया। आपको जल्दी थी उस सूचना को भेजने की, लेकिन आपने क्या किया है कि पोस्ट ऑफिस के माध्यम से भेज दिया पोस्ट के द्वारा, तो उसमें ज़्यादा समय व्यर्थ हो जाएगा। तो अगर गलत माध्यम का हम चयन कर लेते हैं, गलत चैनल का चयन कर लेते हैं मैसेज को भेजने के लिए, तो भी जो है ये एक बैरियर्स बन जाता है कम्युनिकेशन में। घबराहट एवं असहजता के कारण, अगर घबराहट है, असहजता है, तो संचार के दौरान व्यक्ति से साक्षात्कार के समय घबराहट या फिर असहजता व्यवहार स्वाभाविक है। जब आप कभी इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो उस समय घबराहट होना स्वाभाविक है। इसके मूल में मानव की प्रकृति है, भाई घबराना मानव की प्रकृति है। सामान्य नागरिक में जनसाधारण के समक्ष संबोधन करना है, अब कहीं पे जो है कई लोग हैं और आपको जो है भाषण देने के लिए, संबोधन करने के लिए आपको बुला दिया तो घबराहट होना स्वाभाविक है। तो ये घबराहट भी कभी कभी बैरियर बन जाती है। ये तो बैरियर्स थे। अब संचार में जो ये बैरियर्स थे, इनको कुछ दूर करने के उपाय भी हैं। अगर हम प्रयास करें तो इन सारे बैरियर्स को दूर किया जा सकता है, इन बाधाओं को दूर किया जा सकता है। तो कौन कौन से हैं वो? नंबर एक, विषय का ज्ञान हो। यह संचार की बाधाओं को दूर करने की प्रक्रिया अनिवार्य शर्त है कि इसके अंतर्गत संदेश देने वाले से यह अपेक्षा की जाती है कि उसको संदेश संबंधी ज्ञान हो, जो वो मैसेज कर रहा है फिर उसका उसे पूरा ज्ञान हो, जिससे जो प्राप्त करता है, जो मैसेज को रिसीव करने वाला है, वो उचित संदेश ग्रहण करने के बाद अनुकूल फीडबैक दे सके, अपनी जो है प्रतिक्रिया बता सके। दूसरा उपाय है दर्शकों, श्रोताओं से संबंधित जानकारी हो। प्रभावी तथा स्पष्ट संचार के लिए आवश्यक है कि जो संदेश जो प्रेषित कर रहा है, जो सेंडर है, वो सामने वाले प्राप्तकर्ता यानी कि दर्शक या श्रोता की समझ, उसकी एजुकेशन तथा उसकी जो रुचि है उसकी वो जानकारी रखता हो। ऐसा होने पर संदेश आसानी से प्राप्तकर्ता तक पहुंच जाता है, जिसका प्रमाण सकारात्मक फीड होता है। फिर है जो मैसेज है वो वो उद्देश्य पूरक हो। जो मैसेज है वो उद्देश्य पूरक हो। इसके अंतर्गत संदेश स्रोत या सेंडर से यह अपेक्षा की जाती है, मैसेज भेजने वाले से ये अपेक्षा की जाती है कि जो प्रेषित संदेश है उसका कोई उद्देश्य हो, वो उद्देश्य पूरक हो, जिससे प्राप्तकर्ता इसको पूर्ण रूप से ग्रहण करने में सक्षम भी हो या ग्रहण करने की जरूरत समझे, जिससे प्राप्तकर्ता के समाज अब्लिक देश संबंधी कोई संदेश है, जैसे जो प्राप्त करता है, रिसीवर है, समाज या देश के संबंध में कोई संदेश है तो वो इसको महत्व दे, ये जो है ऐसा मैसेज हो जिसका कोई उद्देश्य हो। फिर है माध्यम की स्पष्टता हो। वैसे तो यह सहायक की भूमिका में होता है, लेकिन संचार के अंतर्गत किसी संदेश के संदेश स्रोत से प्राप्तकर्ता तक पहुंचने की पूरी प्रक्रिया इसकी माध्यम स्पष्टता पर निर्भर करती है कि आप माध्यम कौन सा यूज कर रहे हैं। अतः संदेश प्रेषित करने से पहले हमें माध्यम की गुणवत्ता तथा स्थिति की जांच अवश्य कर लेनी चाहिए। संदेश संगठित तथा लक्षित हो। जो हम मैसेज भेज रहे हैं इसमें यह अपेक्षा की जाती है कि संचार के क्रम में जो भी संदेश प्रेषित हों वह व्यवस्थित, छोटा तथा प्राप्तकर्ता के प्रति लक्षित हो, जिससे संचार की उपयुक्तता सुनिश्चित हो सके। तो ये जो है आज संचार कौशल में हमने संचार के एलिमेंट्स को जाना और संचार में जो बाधाएं आती हैं उन बाधाओं को जाना और उन बाधाओं को किस तरह से हम बैरियर्स को दूर कर सकते हैं उसके बारे में जाना। तो आज का टॉपिक हम यहीं पे समाप्त करते हैं। तो बने रहिए चैनल के साथ। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।